Good morning दोस्तों, स्वागत है आपका crazy crypto MINTOO में। मार्केट देख के तो बहुत ही अच्छा लग रहा होगा आज, क्योंकि मार्केट आपका B T C अट्ठाईस हज़ार नौ सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है, यानी करंट में अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पच्चीस पर अभी मॉर्निंग में ट्रेड कर रहा है और ये अट्ठाईस हज़ार नौ सौ तक गया था। तो ये क्यों गया, अचानक से ऐसा क्या हुआ कि B T C इतनी बड़ी छलांग मार गया और अभी भी लगभग सात परसेंट B T C ऊपर चला गया। आप ये मान लीजिए अप्रॉक्स साढ़े तीन हज़ार डॉलर B T C जिस रेंज में चल रहा था वहां से ऊपर आ चुका है। और केवल ऐसा B T C में ही नहीं, आप ये देखिए थोड़ा सा इथेरियम में भी आपको वही चार साढ़े चार परसेंट सवा चार परसेंट के आसपास अप ट्रेंड है। बी एन बी आपका देखिए ज़्यादा कहीं नहीं गया, बी एन बी वही है, कल भी दो सौ चालीस डॉलर के आसपास था और अभी भी दो सौ उनचास डॉलर है। लेकिन उसके नीचे आप अगर जाएंगे तो देखेंगे कोई बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं है। जितने भी आपके अल्ट कॉइन्स हैं, अल्ट कॉइन आपके मरे से मरे एक परसेंट आधा परसेंट तक ही ऊपर हैं, लेकिन जो सारा का सारा मामला फंसा हुआ है वो यहीं पर है कि B T C आपका जो है अचानक से इतना चढ़ गया। मार्केट कैप भी इसकी वजह से देखिए थोड़ा सा मार्केट कैप अच्छा सुधर गया, वन पॉइंट वन थ्री ट्रिलियन का हो गया, जो आपका one point zero eight zero six zero seven trillion हुआ करता था वो आज की डेट में one point one three trillion हो गया है। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि बड़ी बड़ी मछलियों की एंट्री हो गई cryptocurrency में। B T C का डोमिनेंस देखिए कितना बढ़ के पहुंच गया, यानी कि उनचास दशमलव चार जीरो परसेंट, लगभग लगभग पचास परसेंट आप मान लीजिए, यानी कि सारा पैसा तो B T C में ही आ गया। और इसीलिए आप ये देख रहे हैं कि B T C जो है आपका सात आठ परसेंट ऊपर चल रहा है। और अभी भी इसका मार्केट कैप B T C का अगर देखते हैं तो five five nine point nine one billion है, यानी कि आपके पचास परसेंट से भी ज़्यादा का मार्केट कैप ये मान लीजिए लगभग लगभग B T C में ही है। तो यहाँ ये सब हुआ है केवल और केवल अमेरिका की चाल की वजह से। अब ये चाल क्या है चलिए वो भी आपको समझाते हैं, क्योंकि तभी आपको ये B T C ऊपर क्यों गया है ये समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखिए U S is launching its own crypto exchange, यानी कि इनका अपना crypto एक्सचेंज आ रहा है। Group of America's largest investment firms, अब मैंने क्या कहा, बड़ी बड़ी मछलियों की एंट्री। तो ये क्या है, जो बड़ी बड़ी जो लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट फर्म्स हैं वो कहीं ना कहीं crypto में आ रही हैं, इंक्लूडिंग यानी कौन कौन सी, Citadel and Fidelity Digital Assets are launching a bitcoin exchange this week, यानी कि इस हफ्ते एक नया एक्सचेंज आने वाला है और उसके पीछे ये बड़ी बड़ी कंपनियां हैं। आपने ये देखा अभी बीच में आ, ये सब क्यों किया गया? जो Coinbase और binance पर आपने देखा है कि लॉ सूट फाइल किया गया, ये केवल एक चाल थी। देखिए, the whole point of S E C lawsuit on Coinbase on the move retail investors out and make space for institutions. यानी कि जितना भी ये जो पैनिक क्रिएट किया गया, Coinbase पर केस किया गया, binance पे केस किया गया, रॉबिनहुड को प्रेशर डाला गया, उसने कुछ टोकन्स को डीलिस्ट किया, सिक्योरिटी में कुछ टोकन्स को डाला गया, ये क्या था? पैनिक क्रिएट किया गया था crypto में। उसकी वजह से क्या हुआ, जो छोटा इन्वेस्टर था वो डरा, जो स्मॉल इन्वेस्टर था वो कहीं ना कहीं crypto से बाहर आया, यानी उसने अपना सेल किया, मार्केट नीचे आया। मार्केट नीचे गिरा के ये बड़ी बड़ी मछलियों को एक तरह से एंट्री कराई गई, यानी कि उनको एक तरह से crypto में घुसाया गया, उनके लिए जगह बनाई गई। तो यही है, वरना अभी तक भी तो ये बड़ी बड़ी कंपनियां, देखिए सोचने वाली बात है कि ये कंपनियां देखिए कोई नई तो है नहीं, बहुत पुरानी कंपनियां हैं, पैसे वाली कंपनियां हैं, Black Rock है, Fidelity है, ये साइटाडेल है, और आपकी इतनी सारी ये कंपनियां आ रही हैं, ये बहुत पुरानी कंपनियां हैं और अच्छा अच्छा इनका मार्केट कैप है। उसके बाद भी इन्होंने crypto के बारे में नहीं सोचा। भाई आपका Black Rock तो पहले bitcoin को मनी लॉन्ड्रिंग का एक जरिया मानता था, वो तो बहुत बुराई करता, लेकिन अचानक से वो भी आ गया। तो ये क्या है, कहीं ना कहीं इनके लिए जगह बनाई गई, क्योंकि अमेरिका ने बहुत बड़ी चाल खेली यहाँ पर, और यही चाल इसीलिए इनकी लगता है कामयाब भी रही। और उसी का नतीजा देखिए सारे के सारे bitcoin में पैसा डाल रहे हैं। और bitcoin में क्या है, और वो भी किस में, स्पॉट में। मजे की बात तो यही है, ये कोई ट्रेडिंग नहीं हो रही है, ये कहोगे यहाँ पर आपका फ्यूचर ट्रेड कराया जा रहा है, नहीं नहीं, मार्जिन नहीं, ये आपका स्पॉट में एक तरह से बाइंग हो रही है। तो उसी की वजह से आप देख रहे हैं केवल और केवल BTC ही आपका भागने में लगा हुआ है, BTC ही आपका जो है चढ़ रहा है दबा के। तो backed by Citadel security Fidelity goes live, यानी एक हफ्ते में आपका ये मान लीजिए एक नया एक्सचेंज चालू हो जाएगा अमेरिका में। तो ये केवल और केवल चाल है। अब यहां पर देखिए बहुत से बैंक भी अब लाइन लगा के खड़े हुए हैं crypto में आने के लिए। ये मैंने आपको रात ही एक छोटी सी अपडेट दी थी, फिर आपको बता देता हूँ। ये डच बैंक है, जर्मनी का बड़ा बैंक है, लगभग वन पॉइंट फाइव ट्रिलियन की इनकी मार्केट असेट्स को ये मैनेज करते हैं, और ये भी जो है crypto में आ रहे हैं। तो अब क्या है, बड़े बड़े बैंक भी, यानी अब तक क्या था ये इंस्टीट्यूट के लिए जगह बनाई गई थी, लेकिन अब आपके जो है बैंक भी लाइन लगा के आने वाले हैं। इधर जीबीटीसी की मैंने आपको कल बात की थी कि भाई इसको Fidelity जो है कहीं ना कहीं बाय करने की सोच रहा है, यानी कि इसको टेक ओवर करने की सोच रहा है। तो इसका जो वॉल्यूम है वो भी लगभग चार सौ परसेंट स्पाइक कर गया। क्यों? क्योंकि बड़े बड़े जाइंट्स जो है अब crypto में आ रहे हैं। तो ये जाइंट्स की वजह से अभी आपको जितनी भी हरियाली ग्रीनरी नजर आ रही है ये केवल और केवल इन्हीं की वजह से है। तो अब यहाँ पर आप देखिए थोड़ा सा बस होशियार रहें। देखिए यहाँ तो जो हो रहा है वो आपके सामने है, कहीं ना कहीं अच्छा हो रहा है अगर देखा जाए तो, क्योंकि मैंने आपको देखिए जब क्लियर कट बोला था, जब मेम्स को इनका वीडियो दिया था earn with Rohitash channel पर, कि देखिए हम लोगों के बस का नहीं है कि अब हम लोग मार्केट को ऊपर कर ले जा सकें, क्यों हम लोगों का फंड ऑलरेडी अस्सी नब्बे परसेंट डाउन में है। यहाँ पर नया इन्वेस्टर चाहिए, नया पैसा चाहिए, तभी मार्केट आपका अप जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अब ये बड़े बड़े जाइंट्स जो है, बड़ी बड़ी मछलियाँ अब एंट्री कर रही हैं, तो अब मार्केट में थोड़ी सी पॉजिटिविटी आएगी। यहाँ इसका सबूत देखिए कि Coinbase से लगभग लगभग चौबीस सौ bitcoin को वॉलेट में भेजा गया है। यानी अभी तक आपने देखा था कि Coinbase पे ज़्यादातर माल सेल होने के लिए आ रहा था और खासकर इथेरियम, लेकिन अभी आप देखिए कि आपको ये ट्रांजैक्शन दे रहा हूँ, ये लगभग Coinbase से और वॉलेट में माल गया, यानी कि BTC को खरीदा जा रहा है दबा के। तो BTC को जितना होल्ड किया जाएगा उतना देखिए मार्केट में शॉर्टेज हो जाएगी, शॉर्टेज हो जाएगी तो प्राइस बढ़ेगा बढ़ेगा। तो यही सब चल रहा है अभी मार्केट में। तो यहाँ आपको देखिए थोड़ा सा अलर्ट रहना है, अभी फोमो में नहीं आना है, क्योंकि यहाँ वेल्स हैं देखिए प्रॉफिट वो कमाना जानती हैं, उनको पता है हमें क्या करना है, मार्केट को वो गिरा भी सकती हैं, क्योंकि अभी भी आप जो देख रहे हैं वो केवल और केवल BTC में ही चल रहा है। तो यहाँ देखिए BTC आपका अट्ठाईस हज़ार आठ सौ तीस पर है अभी, और मार्केट कैप भी आपका ठीक ठाक मैंने अभी बढ़ गया बता दिया। लेकिन यहाँ आपको देखिए यूएसडीटी, जो मैं आपको कल से तीन चार दिन से, कल से क्या तीन चार दिन से कंटिन्यू बोल रहा हूँ, देखिए मेरी नज़र यूएसडीटी और बीएनबी पर है। तो देखिए बीएनबी एज it is जैसे सबका हाल है वही हाल है, लेकिन यूएसडीटी आपका पूरा आज पैकिंग में है, यानी कि वन डॉलर के पैकिंग में। तो यूएसडीटी की हालत भी सुधर चुकी है, और बाकी देखिए सभी का हाल अभी एज it is है, कोई बहुत ज़्यादा आपको इसमें उतार चढ़ाव नहीं मिलेगा। तो यहाँ अभी आप मार्केट को और देखिए, फोमो में नहीं आना है, क्योंकि बाइंग तो आपके पास देखिए पड़ी हुई है आपके पास, ये तो केवल उनके लिए मौका था जिनकी बाइंग थी ही नहीं बिल्कुल भी, तो डिप बाय तो उनको करना चाहिए था। लेकिन यह है कि अभी भी अल्ट कॉइन्स में तो देखिए जिसको भी अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो वो कर सकता है, उसके पास अभी भी मौका है। लेकिन भाई अपनी रिसर्च पूरी कीजिएगा, क्योंकि मार्केट है कभी भी अप एंड डाउन हो जाती है। ये देखिए किसी ने नहीं सोचा कि इतनी बड़ी बड़ी कंपनी हमारे crypto में आएंगी, और वो अचानक से आ गई और अचानक से ही उन्होंने जो है मार्केट को पंप कर दिया। तो यहाँ हो भी सकता है अभी ये मार्केट और आपका ये तीस बत्तीस हज़ार डॉलर तक जाए BTC, क्योंकि अट्ठाईस उनतीस हज़ार तक तो ये पहुंच गया। तो अगर एक आध कंपनी जैसे या कोई बड़ा बैंक और अगर कोई मान लीजिए पॉजिटिव ऐसी न्यूज आ जाती है तो ये देख लीजिए ये आपका BTC बत्तीस हज़ार तक भी जा सकता है, लेकिन डिपेंड करता है कि और कोई पॉजिटिव न्यूज आती है कि नहीं आती है। तो यहाँ देख लीजिए सारा का सारा टीए धरा रह जाता है, ये केवल न्यूज यानी पॉजिटिव न्यूज आ गई तो मार्केट चढ़ गया, नेगेटिव न्यूज आ गई मार्केट नीचे आ गया। ये किसी ने नहीं सोचा था कि इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां अचानक से, इतने बड़े बैंक अचानक से crypto में आ जाएंगे। कहीं ना कहीं ये स्पेस बनाया गया था अमेरिका के द्वारा।
अमेरिका ने ये पैनिक क्रिएट किया क्योंकि अपनी बड़ी बड़ी कंपनियों को crypto में घुसाना था, क्योंकि उसको ये पता है कि अमेरिका का फंड बाहर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर Coinbase और binance को ये जिस तरीके से ट्रीट कर रहे थे तो उस तरीके से इनको ये खूब अच्छी तरह पता कि हम भाई फंड हमारा अमेरिका के जो लोग हैं जो लगा के बैठे हैं वो crypto में तो रहेंगे, crypto से बाहर नहीं जा सकते। लेकिन अगर हम बैन करेंगे या यहाँ से यू एस से Coinbase और binance को यहाँ से भगाएंगे तो ये लोग भी यहाँ से फंड को जो है बाहर लगाएंगे। तो इसलिए उसने ये चाल खेली और एक नया एक्सचेंज इतनी बड़ी कंपनियों के साथ खड़ा करने जा रहा है, जिससे कि देखिए अमेरिका का पैसा अमेरिका में ही रह जाएगा और इधर अपनी binance और Coinbase के साथ जो लड़ाई लड़ रहा है वो लड़ता रहेगा। दूसरा मौका मिल गया बड़ी बड़ी कंपनियों को crypto में घुसाने का। तो आप थोड़ा अलर्ट रहिएगा, मैं तो यही कहूँगा। बाकी देखिए जिसको भी बाय करना है वो एस I P कर सकता है या डी सी ए कर सकता है। अभी इस तरीके के मूवमेंट ये चलते रहेंगे, पॉजिटिव न्यूज आती रहेंगी। तो डिपेंड करता है कि कौन कौन सी और बड़ा बैंक या बड़ी कंपनी crypto में आती है। तो वेट एंड वॉच, जो भी होगा हम आपको अपडेट टाइम टू टाइम देते रहेंगे। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।